नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी। कैसे हैं आप लोग? कमेंट्स में जय माता दी जरूर लिखिए। आप लोगों की पोटलियों की पूजा लगातार चल रही है। अगर अभी तक आपने पोटली का ऑर्डर नहीं किया है, दीपावली सर पर है, तो पोटली का ऑर्डर कीजिए। लिमिटेड पोटलियां हैं जो हमें आपके घर पहुंचानी है ताकि आपका भाग्योदय ज़रूर हो। और पोटली के लिए आपको हमें अपना नाम, गोत्र और घर का जो सबसे बड़ा मुखिया है ना, केवल उसी का नाम दीजिएगा, उसके नाम से पूजा होगी। और ये पूजा 9 दिन नवरात्रों में आपके नाम से होगी, लेकिन जो पूजा का सामान है वो अभिमंत्रित उस लक्ष्मी पूजा से ही हो रहा है जिसके दर्शन मैंने आपको करवाए थे। उसके बाद रामायण, उसके बाद सत्यनारायण भगवान की कथा। तो नियमित रूप से आपकी पूजा का जो सामान है वो लक्ष्मी के मंत्रों से अभिमंत्रित हो रहा है। ये पोटली बनाकर आपको दशहरे वाले दिन, दसवीं वाले दिन डिस्पैच की जाएगी, यानी कि कोरियर की जाएगी। आप चाहें तो बाय हैंड आकर भी अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो ये पोटली ले सकते हैं। पिछली बार की पोटली को आप निकाल कर अपने ही कबर्ड के, मतलब अपने ही घर की दूसरी अलमारी में रखिएगा, लेकिन इस पोटली को वहां रखिएगा जहां पर आप अपना धन, कैश और सोना रखते हैं। चाहें तो आप इस पोटली को घर के मंदिर में भी रख सकते हैं, लेकिन पोटली का ऑर्डर ज़रूर करें आप, क्योंकि ये पोटली धन बरसाएगी। हमने गणपति महाराज को बहुत अच्छे से मनाना है, क्योंकि इस बार गणेश जी आपके घर लक्ष्मी को लेकर ज़रूर आएंगे। इन 10 दिन में जब हम गणेश जी धरती पर हैं, उनकी पूजा कर रहे हैं, तो पोटलियों का सभी सामान पूजित किया जा रहा है, अभिमंत्रित किया जा रहा है। तो पोटली के लिए जल्दी ऑर्डर कीजिए इन तीनों नंबरों पर जो ऊपर बैनर में है। लेकिन जब भी आप पोटली का ऑर्डर करें, वीडियो कॉल कर कर मुझे देखें या ना देखें, लेकिन इस ऑफिस को ज़रूर देखें आप, ताकि किसी गलत राखी के हाथ में ना फंसे आप। जय माता दी। नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। हर बार ना जिंदगी में कुछ चीज़ें उपायों से नहीं होती। आज मैं आपको ज़िंदगी जीने की कला सिखाऊंगी। आज मैं अपनी इस वीडियो में आपको 10 ऐसी बातें बताऊंगी जो रावण संहिता में लिखी हैं। जानते हैं क्या? लेकिन उससे पहले बिलीव इन कर्मा। नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूं अपनी इस क्लास में जिसका नाम है जीने की कला। जीना कैसे चाहिए, आइए जल्दी से नजर डालते हैं। लेकिन सबसे पहले आप जय माता दी लिखिए, जिससे मुझे पता चले कि मेरा ये परिवार बिल्कुल सुखी है, खुश है, मस्त है, बिंदास है और माता रानी की कृपा आप लोगों के ऊपर बनी रही है। हमेशा परमपिता परमात्मा की कृपा आप पर बनी रहे, आप खुश रहें, मस्त रहें, बिंदास रहें और आप खूबसूरत रहें। आप दुनिया में सबसे अच्छे हैं। You are the only best, I am telling you. और भगवान लक्ष्मी इस बार आपके घर के दरवाजों को तोड़कर, छप्पर फाड़ कर आपका घर में धन धान्य भर दे और आपका सारा कर्जा उतार दे। छोटे घर से बड़े घर में चले जाएं, आपके घर के अंदर जो काम रुके हैं वो संपूर्ण हो जाए। लेकिन इसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी है इस बार दिवाली पर अपने घर में सफेदी जरूर करवाएं आप, और अपने बहते हुए नलके और कहीं पर भी सीपेज आ रही है उसे ठीक जरूर करवाएं। अगर घर में दीमक है तो उसका इलाज भी कराना जरूरी है। हर चीज उपायों से नहीं होती है, कुछ चीजें बदलाव आपको अपनी जिंदगी में खुद लाना होगा। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। जिंदगी को जीने की कुछ कलाएं जो रावण संहिता में लिखी हैं। सुबह जल्दी उठना, शुभ कार्य को करने में बिल्कुल भी देर नहीं करना। अच्छा मैं ना लड़की देखने जाने वाला हूँ, अच्छा आज देखते हैं, अच्छा कल करते हैं, हमें ना प्लॉट लेना है, हमें ना घर लेना है, अभी तो टाइम है, अभी नहीं फिर परसों कर लेंगे, अच्छा तरसों कर लेंगे। शुभ काम को करने में बिल्कुल भी देर नहीं करनी चाहिए। जो गलती रावण ने करी वो हमें नहीं करनी चाहिए। काश रावण ने राम जी को पहले पहचान लिया होता, काश उसने पहले ही सीता को वापस लौटा दिया होता तो उसका वंश खत्म नहीं होता। काश उसने अपनी पत्नी के कहने पर राम से माफी मांग ली होती। काश रावण प्रभु को पहचान कर अपने घमंड को छोड़कर उनके श्री चरणों में जाकर गिर गया होता तो उसके बेटे बच जाते, उसका कुल बच जाता, उसका वंश बच जाता। लेकिन ऐसा रावण ने कुछ भी नहीं किया। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और मैं आपको जीवन जीने की कुछ कलाएं बता रही हूं रावण संहिता के हिसाब से। रावण संहिता के हिसाब से हम आपको बता रहे हैं कि जिंदगी किस तरीके से जाए। सुबह जल्दी उठिए और जो कार्य करने वाला है, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, उसमें देर मत करिए। दूसरी महत्वपूर्ण कला रावण संहिता के अंदर लिखी हुई है कि शत्रु को कभी छोटा मत समझो। जो गलती रावण ने करी वो आपको और मुझे नहीं करनी चाहिए कि वानर और ये तुच्छ मनुष्य मेरा क्या बिगाड़ पाएंगे, कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। कभी किसी को छोटा समझने की गलती मत करना, क्योंकि याद रखना बड़े से बड़े हाथी की सूंड में एक छोटी सी चींटी जाकर इतने बड़े शरीर वाले हाथी को खत्म कर देती है। क्योंकि ब्रह्मा जी से रावण ने जब वरदान मांगा तो वरदान में उसने सिर्फ एक ही बात कही कि जब भी मेरी मृत्यु हो या तो मुझे बंदर मारे या मुझे साधारण मनुष्य मारे। क्योंकि उनका मानना यह था रावण का कि ये दुश्मन मेरे सामने बहुत छोटे हैं, ना तो जिंदगी में मुझे कभी कोई बंदर मार सकता है और ना ही कोई साधारण मनुष्य। इसलिए प्रभु श्री राम मनुष्य के रूप में वानरों की सेना लेकर आ गए और ब्रह्मा जी का दिया हुआ वरदान भी रावण के लिए छोटा पड़ गया, मुसीबत का घर बन गया। इसलिए कभी किसी को छोटा समझने की गलती मत करना, वो आपकी हस्ती को मिटा सकता है। ब्रह्मा जी से ये वरदान तो मांगा ही मांगा। तीसरी कला कि तप जरूर करो। बहुत ज्यादा ज्ञानी थे, ज्ञान में उनसे बड़ा कोई नहीं था रावण से। उन्होंने तप किया और रावण ने तप कर कर शनिदेव को अपने यहां पर बंदी बनाकर सीधा ही नहीं अपितु उल्टा टांग दिया।
तो तप करने से, स्टूडेंट हो पढ़ाई करो, सरकारी नौकरी चाहिए कोशिश करो, जिंदगी में आप उपाय कर रहे हो तो लगन से उपायों को करो, तप करो। रावण को भी जिंदगी में बिना तप के कुछ नहीं मिला। तो अगला जो बात मैं आपसे बताना चाहती हूँ कि लगन और तप अगर आप में हो तो आप भी शनिदेव को अपना बंदी बना सकते हैं। फिर शनि की दशाएं क्या हैं, फिर क्या हो गया अगर आपकी शनि की सारसती चल रही है, मन से तन से तप में लगकर, पूजा में लगकर, उपायों में लगकर, भक्ति में लगकर अगर आप कुछ भी करोगे तो शनि भी आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकते। रावण ने शिव की भक्ति करी, परंतु भगवान को उसने बदले में जो मांगा वो हमेशा उसने क्या मांगा, उन चीजों की लगन उसने रखी जो उसको कभी भी पक्के तौर से नहीं मिल सकते। अब शिव की पूजा करी, शिव का ही भक्त था और शिव से ही शिव की लंका मांग ली। मान जानते हैं ना आप कि लंका शिव ने पार्वती जी के लिए बनवाई थी, लेकिन रावण के पास वो लंका चली गई क्योंकि रावण के पिता ने वो लंका शिव से मांग ली। तो आप कितने भी बड़े ब्राह्मण क्यों ना हो, लेकिन मांगने से पहले हमेशा सामने वाले से वो चीज मांगो कि वो वरदान के तौर में या जबरदस्ती या अपने मन को कचोड़ कर तो वो चीज आपको नहीं दे रहा, कहीं कल वो चीज आपके लिए नुकसान हो जाए। क्योंकि जब रावण के पिता को पार्वती माँ ने ये लंका गिफ्ट के तौर पर दे दी तो साथ में श्राप भी दिया कि पूरे कुल के अंदर तुम्हारा नाम लेने वाला कोई नहीं बचेगा और एक लंका एक दिन धुर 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 कर कर राख हो जाएगी। तो कभी किसी से कुछ मांगना है ना, जब वो दे मर्जी से तब मांगो, किसी से कभी कोई जबरदस्ती मत करो। जिंदगी को जीने की ये एक और कला सीखो। भक्ति के बिना कभी शक्ति नहीं मिलती। उपाय जितने मर्जी कर लो, लगन के बिना कभी कोई काम नहीं हो सकता। कलयुग में अगर आपको प्रभु को पाना है तो दान ही एकमात्र है, ऐसा रावण ने रावण संहिता में लिखा है कि अगर कलयुग में तप मत करो, हिमालय मत जाओ, शिवलिंग को मत उठाओ, बहुत तपस्या मत करो, लेकिन दान पुण्य करो। शायद इसीलिए कुरान जैसी किताब में भी, धार्मिक किताब कुरान में भी लिखा हुआ है कि अपनी कमाई का चालीसवां हिस्सा दान में जरूर दें। इसीलिए रावण संहिता में लिखा है कि कलयुग में मेरी तरह से कोई भगवान का तप नहीं कर पाएगा, लेकिन लगन हो। अगर आप चालीस हजार रुपए महीना कमाते हो तो क्या चार सौ रुपए दान में नहीं दे सकते? क्या चार सौ रुपए का भंडारा नहीं कर सकते? क्या किसी के घर में चार सौ रुपए का राशन नहीं डाल सकते? तो जवाब है हाँ, लेकिन आप करना नहीं चाहते। आपको बहुत सारी पुस्तकें पढ़ने की जरूरत है, क्योंकि ये दिखावी, कस्में, वादे, प्यार, वफा सब बातें हैं, बातों का क्या। ये जो दोस्त हमारे बनते हैं ये हमें छोड़कर चले जाते हैं, लेकिन किताबें हमें कभी नहीं छोड़ती। धार्मिक पुस्तकें पढ़िए, किताबें पढ़िए, मैगजीन पढ़िए, ये ज्ञान आपके साथ हमेशा रहता है और आपकी बंद बुद्धि को खोलता है। तो अच्छी यूट्यूबर्स को देखना, अच्छी किताबें पढ़ना, अच्छी मैगजीन पढ़ना, ये जीने की कला का एक और महत्व है। और अगला महत्व जो रावण बोलते हैं, रावण, रावण संहिता के अंदर वो ये बोलते हैं, आपकी वाणी बहुत मधुर होनी चाहिए। अगर आपकी वाणी मधुर है तो 50% तो आपकी वाणी काम करती है और 50% आपकी मेहनत काम आती है। आप बहुत मेहनत कर रहे हैं, आपकी दुकान पर कोई बंदा है, भैया जी एक किलो चावल दे दो, अबे कौन सा चावल चाहिए, चल आगे बढ़, हमारे पास चावल नहीं है, कोई नहीं रुकेगा। और आपका व्यवहार मधुर, हाँ जी सर चावल मेरे पास ना चार तरह के हैं, मैं आपको कौन से दूं, आप कहाँ रहते हैं सर, आपको पहली बार देखा, बड़ा खुशी हुई आपसे मिलकर। वो व्यक्ति आपसे दो चीजें और लेकर जाएगा। तो वाणी बहुत मीठी हो तो रावण रावण संहिता में कहते हैं कि आप जिंदगी में आगे बढ़ सकते हैं। 50% आपकी वाणी, आपकी भाषा काम करती है और 50% आपकी मेहनत करती है। जबान, हमेशा अपनी जबान को, अपने कान को काबू में रखो। आप हमेशा एक बात याद रखो कि चटनी से भी रोटी खाओ तो तुम ये सोचकर खाओ कि तुम राजाओं की तरह 36 भोग और पकवान खा रहे हो। जिस दिन आपके अंदर ये जिंदगी के अंदर बात आ गई ना, उस दिन आपको जीवन जीने की कलाएं आ जाएंगी। स्कंद पुराण के अंदर एक बात लिखी हुई है कि 3 दिन तक अगर हम किसी भी चीज के बारे में लगातार सोचें 3 दिन तक, तो वो चीज हमारे बारे, हमारे साथ होने लग जाती है। 3 दिन तक लगातार हम सोचे जलेबी खाने का मन कर रहा है, ओए होए लॉकडाउन है, जलेबी खाने का मन कर रहा है, काश जलेबी खा पाती, बना लूं, जलेबी खाने का मन कर रहा है, पर जलेबी कहाँ मिलेगी? या तो घंटी बजाकर आपका कोई रिश्तेदार, दोस्त या पड़ोसी आपके घर जलेबी दे जाएगा, लेकिन आपके घर जलेबी आ जाएगी। और सारी बातें जो मैंने आपको बोली हैं उसे दरकिनारे कर दो। ये 3 दिन वाला ये वीडियो जिस दिन जीवन जीने की कला डालूंगी ना मैं, उस दिन ये 3 दिन वाला आप मेरा मेथड आजमा कर देख लीजिएगा। स्कंद पुराण में लिखी बात गलत नहीं हो सकती। स्कंद पुराण में लिखा है 3 दिन तक लगातार हम जिस चीज के बारे में सोचते हैं। अब देखिए मैं यहाँ खाने की बात कर रही हूँ, अब 3 दिन तक हम सोचे हम शाहरुख खान से मिले, हम शाहरुख खान से मिले, देखिए मुश्किल नहीं है, मिल आप शाहरुख खान से भी सकते हैं, आप अमिताभ बच्चन से भी मिल सकते हैं अगर आपकी सोच अच्छी हो। लेकिन खाने की किसी भी चीज के बारे में 3 दिन तक स्कंद पुराण में लिखा है कि लगातार आप सोचते हैं तो तीसरे दिन वो चीज आपकी टेबल पर होती है, बाय हुक और बाय कुक वो आपको खाने को मिल जाएगी। तो लेट्स ट्राई, ट्राई कर कर देखिएगा और मुझे बताइएगा कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा इस चीज़ को लेकर। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, जहां मैं आपको जीवन को जीने की कला सिखा रही थी, जहां मैं आपको बता रही थी कुछ कलाएं जो मैंने रावण संहिता में नहीं पढ़ी, अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से लाइफ में सीखी हैं, वो भी आपको बताती हूँ। कर भला तो हो भला। दिन में 2 लोगों को कॉम्प्लीमेंट जरूर देना चाहिए। दिन की शुरुआत हंसते हुए करनी चाहिए। लोगों को माफ कर देना चाहिए। जिंदगी में आगे देखना चाहिए। सूरज उगता है लेकिन ढलता भी जरूर है, और ढलता है तो अगले दिन उगता भी जरूर है। समय अच्छा हो या बुरा हो निकल ही जाता है। दोस्तों को माफ कर देना चाहिए। जिंदगी के अंदर बड़ी बड़ी गलतियों के लिए लड़ाई झगड़ा कर कर अगली मुस्कान दे देनी चाहिए और रिश्ते को शुरू कर देना चाहिए। और महत्वपूर्ण बात आपको एक बात बताऊं, किसी से कितनी भी लड़ाई हो जाए, दुआ सलाम कभी बंद नहीं करनी चाहिए। नमस्ते, राम राम हमेशा रखो, ताकि दुश्मनी करो जम के करो, पर फिर कभी हम दोस्त हो जाएं तो शर्मिंदा ना हो। इतनी गुंजाइश हमेशा रखो। किसी भी रिश्ते की मर्यादा को कभी पार मत करो। अपने संस्कारों को कभी मत छोड़ो, अपने कल्चर को कभी मत छोड़ो। माता पिता का मान सम्मान करो, देश और धरती से प्यार करो, खुद से प्यार करो, जीव जंतुओं से प्यार करो, पेड़ पौधों से प्यार करो। जिंदगी बहुत खूबसूरत है, इसके हर पल में आनंद लेने की कोशिश करो। और फिलहाल मेरे चैनल को LIKE करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो और सुबह सात बजे, ठीक सात बजे इंस्टा पर मेरी वीडियो जरूर देखें। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार। जीवन में है समस्या, नहीं मिल रहा तकलीफों से छुटकारा, नहीं मिल रही मनचाही नौकरी, टूट गया है विश्वास, सांस से आपकी बिल्कुल नहीं बनती और खत्म हो गई है आस, भगवान से आपका विश्वास उठ चुका है। टैरो के अठहत्तर कार्ड खोलेंगे भविष्य का राज। सरकारी नौकरी से हैं आप कोसों दूर, कुंडली जगाएगी कुंडली जागरण, कुंडली बताएगी आपका भविष्य। ऊपर से ये जादुई हवाएं, ऊपरी हवाएं, जादू टोना तंत्र विद्याएं, पति पत्नी और वो करना होगा खुद पर विश्वास। दीजिए मुझे भी एक मौका, अपनी कुंडली दिखाइए, टैरो कराइए, लेकिन अपनी जिंदगी को जल्द बदलवाइए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप मुझसे बात कीजिए, फ़ोन कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, आपकी ज़िंदगी के अंदर आएगा ज़बरदस्त बदलाव।